हाई फ्रेंड गुट मॉर्निंग आई होप आप सब अच्छे होंगे मैं भी अच्छी हूँ और आज जारी हूँ आगरा अपनी मम्मी पापा से मिलने के लिए 6 मन्त बात तो हम सब हो गए हैं रेडी ये देखिए सब रेडी हो गए अपनी नानी के पास जाने के लिए सब तयार है ये देखिए बीपी जी कहा है कुछ कर रहे है शायद चाहता आजा आजाओ बीपी जी ये देखिए नौइडा हम लोग नौइडा आ गए है और ये देखिए हमारा नौइडा किसी करेडा से कम नहीं है कितनी कुछूरत वेल्टिंग लग रही है गाड़ी से वीडियो बना रही है अचली इस दिए थोड़ी पास चल दिए ये देखिए हैं ये देखो हम गोड़ पर उतर हैं वीडियो बनाने के लिए और ये है नौइडा नौइडा के साज आएवे पर खड़े हैं हम इस टाइम ये देखो पीशे बैदिए ये देखो गारी ममा आविटा कोई आप अपने पसंद का को शास्त्री का पसंद कोई गाना सुनाओ का हां सुना देंगी लेकिन तुम्हें समझ नहीं आएगा कोई नहीं आप सुना दो तो चलो सुनाते हैं तुम्हें हम गाना एक लड़की एक लड़के से प्यार करती है फिर उसकी शादी हो जाती है फिर उसका बॉइफ्रेंड उसको लिखता है खत अच्छा तो सुनिया जी खत में क्या लिखता है क्या लिखता है बैठीके गम की तनहाईयों में तेरे बारे में सोचा करेंगे जब सोएगा सारा जमाना तेरी आदो में दादा करेंगे सामने रख के चरी उसे जी भर के चुमा करेंगे सामने रख के तश्वीर तेरी उसे जी भर के देखा करेंगे बैठीके गम की तनहाईयों में तेरी यादो में जागा करेंगे नाम लिखिके है तेली पे तेरा याद आए तो जुमा करेंगे नाम लिखिके है तेली पे तेरा याद आए तो जुमा करेंगे बैठीके गम की तनहाईयों में तेरी यादो में जागा करेंगे और क्या लिखता है सुनिए सब दिन घूमत गलियन मेरी प्यारी गलियन मैं और राती की बिलकुल नीद भिशारी कब आए हो गोरी ससुरे से प्यारी पत्र लिखो और राती की बिलकुल नीद भिशारी वो लिखता है अपनी प्रेमका के लिए लेटर क्योंकि वो ससुराल जली जाती है और आगे नहीं सुनाओंगी क्योंकि तुम्हारे समझ कुछा है दीक है ओकी यह देखो मेरी लाडली अब चला रही है बेटी गाड़ी अब मैं गाड़ी से उतर गई हूँ क्योंकि उसने बोला ममा अब मुझे चला लेने दो गाड़ी क्योंकि दूर का सपर है कुछ मैं चलाऊंगी कुछ बेटी चलाएगी कुछ पापा चलाएगी इसी में घर पहुंच जाएगे कोई तकता नहीं है ना वे सब लोग चलाते हैं तो दखेंगे कैसे और ये बैठी है लाड़ी छोटी और क्रिश्ना मेरा पिछेश हो रहा है वो दिखाई नहीं देगा ये मेरे हजबेंट जी वैठे है टाइम हो रहा है आट उनतिस क्योंकि हम मौनिंग मौनिंग जा रहे हैं जल्दी क्योंकि पापस भी आज ही आना है मुझे इसलिए जल्दी जल्दी निकल रहे और हम यहां से निकल चुके यह देखिए किस जगे आगे जेवर यह देखो अब मेरी चोटी की उडिपाई गाड़ी चला रही है तुम लोग यह सोचोगे कि मेरे गर सब गाड़ी चलाते हैं तो हां मेरे सब के गुरू जी मेरे हस्बेंट जी है जो अपने सारे बच्चों को सारी चीजे चिखाते सब को ड्राइवर बना रहे हैं बड़ी बेटी को छोटी बेटी को बेटे को अभी से क्योंकि लाइफ में पता नहीं कब जरुवत पड़ जाए अगर गर पर कोई होता नहीं तो अपने गाड़ी लेके जातो सकते हो ना इसलिए यह आगे हम मत्रा होटल पे शिवम पे क्योंकि यहां पे भूख लग रही है तो मैं अब मैं आगी हूँ यहां पर फोजावाद चूडियां चूडियों के सेर में अभी चूडियां देख रही हूं करवाशौत के लिए मैंने सोचा जब ममी से मिलने आई हो तो चूडियां ही लेलू सेट ले रही हूँ देख रही हूँ कौन सा पचंद आए एंड रेड वाला ले लिया अच्छा है न अब मैं आ गई हूँ अपने ममी पापा के गर फिरो जावाद और यह है हमारी ममी जी यह गुल्म गोलू ममी जैसे हम है यह हमारी ममी जी है यह हमारे पापा जी है पापा जी न हमारे सब से जादा मुझे जैसी है अबाब ची न हमारे बेटों को फिया हम गती इसलिए मेरे ममी पापा तो एक मेरे को बहुती है अब तुम लोग तो अपनी वेडियो प्यार गरते हो तो तुम तर्मा सकते हो प्यार नहीं करते हो तो तुम गया जान कुछा हो और हमें थोड़ी बेर आद यहां से निकल भी हुँ अपने गज जारी हुँ यहां पूंपी छो यार मेरे ममी पापा की सा हाई बुषछ छोटा और एक और आ रही है जन्नत की पीसरी बती घी ओ्हो हो मुँँ दोदो के आग》 वह यह खेल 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 के आगे पूट गिचाने के लिए देखो रात के 11 बज रहे हैं और कितना जाम लग रहा है यह देखो टाइम दस इक टालिस बही नीद आ रही है जाम खतम नहीं हो रहा गर पर कैसे पहुचे हैं अब हम जा रहे हैं डेली वापस सुबह आए थे रात को वापस निकल रहे हैं अच्छा ठीक है बाबाई गुद नाइच